Hello hello sir, welcome back to my youtube channel. वापस स्वागत है आप लोगों का। चलिए सर स्टार्ट करते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 50 के साथ। और हम लोग सॉल्व क्या कर रहे हैं सर? पार्टनरशिप का फंडामेंटल चैप्टर। एंड हम लोग जो बुक फॉलो कर रहे हैं that is TS Grewal latest edition for 2022-23 board exams. चलिए सर स्टार्ट करते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 50 के साथ। कौन सा टॉपिक चल रहा है सर? लास्ट क्वेश्चन को पढ़िए सीधा, pass the journal entries to rectify the above errors. मतलब हम लोग किसमें हैं सर? हम लोग अभी भी पास्ट एडजस्टमेंट्स का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, सही है। ये लास्ट क्वेश्चन है sir, this is the last illustration for past adjustment. बहुत इंपॉर्टेंट है, फोकस करिएगा। P Q R are partners in a firm, तीन पार्टनर है। Capital account on first April were 3 lakh, 1 lakh fifty, 1 lakh fifty. मतलब मेरे को तो लग रहा है ये ओपनिंग कैपिटल दे दिया हुआ है, 3 लाख, 1 लाख फिफ्टी एंड 1 लाख फिफ्टी। क्या बात है, डीड में लिखा हुआ है आर को कमीशन मिलेगा, और सॉरी कमीशन नहीं मिलेगा, sorry sorry sorry, R was to be allowed a remuneration. मैंने कम्युनिका, मैंने गलती से इसको कुछ और पढ़ लिया। R was to be allowed a remuneration of 36,000 per annum. Remuneration, remuneration of 36,000 per annum मतलब सैलरी बोलो, सैलरी हो गया एक तरीके से, सैलरी इंटरेस्ट जिसमें डालना डालो, लेकिन मैं तो सैलरी बोलूँगा। सैलरी हो गया ये कितना, 36,000 per annum. Interest at 5% per annum was to be provided on capital. तो जो ये कैपिटल का अमाउंट है इस पे 5% इंटरेस्ट ले लेंगे। Profits were to be distributed in the ratio of two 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 one. क्या कितना सुंदर डीड है सर, बट आपने क्या किया, you ignored the above terms and net profit of 1,80,000 was distributed among the partners equally. अलग ही गंदा मचा रखा है आपने, आपने बहुत ज्यादा घिनौना काम किया है सर, आपने पूरा डीड को ही इग्नोर कर दिया, अपने हिसाब से बस कुछ भी कर लिया। तो अब क्या करेंगे सर, अब पास्ट एडजस्टमेंट टेबल बनाएँगे, आंसर अपने आप उतरेगा। चलिए भैया स्टार्ट करते हैं। ये देखो तीन पार्टनर है, तीन पार्टनर का एडजस्टमेंट टेबल रेडी है मेरे पास। P Q R, P Q R, तीन पार्टनर का टेबल रेडी हो गया। लो भाई, है ना भाई, ये हो गया टेबल। इलस्ट्रेशन नंबर 50 पे फोकस करिए। सबसे पहले उन लोगों को क्या देना था, जिसको जो प्रोवाइड करना है पहले प्रोवाइड कर दीजिए, जो प्रोवाइड करना है प्रोवाइड कर दो। क्या क्या प्रोवाइड करना है सर? सबसे पहले interest on capital to be provided. लो भाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे दो, to be provided. 5% per annum है तो 3 लाख का 5% निकालो, 1 लाख फिफ्टी का 5% निकालो, 1 लाख फिफ्टी का 5% निकालो। कितना कितना आ रहा है? सबको क्रेडिट कर दो। जो पार्टनर लोग को मिलेगा उसको क्या करेंगे, क्रेडिट। जो पार्टनर लोग को मिलेगा उसको क्या करेंगे, क्रेडिट। क्या बात है, ये लो 15,000, 15,000। आई गड़बड़ हो गया, गड़बड़ हो गया, गड़बड़ हो गया, क्या गड़बड़ हो गया सर? ये तो 1 लाख फिफ्टी पे 5% है, यानी कि ये होगा 7,500, 7,500। लो भाई 15,000, ये तो 3 लाख का 5% हुआ, ये डेढ़ डेढ़ लाख का 5% हो गया, 1.5 लाख, 1.5 लाख का 5% आ गया। क्रेडिट कर दो इनका कैपिटल्स, कैपिटल्स इंक्रीज कर दो because this is the interest on capital they deserve, क्योंकि डीड में लिखा हुआ है। अब ये तीनों अमाउंट को ऐड करो, one lakh fifty, seven lakh seventy five thousand, seventy, seven thousand five hundred, क्या हो गया, मेरे को नींद आ रहा है, कोई बात नहीं। 15,000 plus 7,500 plus 7,500, total कितना है, 30,000। टोटल 30,000 है। इसको क्या करेंगे, फर्म का डेबिट साइड में डालेंगे, ऑपोजिट साइड में 30,000। लो भाई अच्छा उसके बाद देखिए, उसके बाद क्या था, आर को चाहिए रेम्यूनरेशन 36,000 पर एनम, लिख लीजिए। Second, remuneration, remuneration to R, R को ही देना है ना, हाँ ठीक है, रेम्यूनरेशन 36,000 पर एनम। पी को छोड़ो, क्यू को छोड़ो, आर में चले जाओ, सीधा उसका कैपिटल को क्रेडिट कर दो 36,000 से। इंटू 12 मत कर लेना, पर एनम दिया हुआ है, पर मंथ बोलता तो इंटू 12 करना पड़ता। डेबिट कितना करेंगे, 36,000। लो भाई हो गया रेम्यूनरेशन टू आर। उसके बाद क्या है सर, उसके बाद क्या है, इंटरेस्ट हमने दे दिया। Profits to be distributed in the ratio of two is to two is to one. Profit to be distributed in the ratio कितना है, two is to two is to one. चलो प्रॉफिट पे आते हैं हम लोग, प्रॉफिट पे हम लोग आ जाएँगे, कोई दिक्कत नहीं, प्रॉफिट को लास्ट में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, वो बैलेंसिंग फिगर निकलेगा, ठीक है। सबसे पहले जो गलती से प्रॉफिट दिया उसको रिवर्स कर लो। यहां पर थर्ड में लिखिए profit to be reverse, reversal of profit भी लिख सकते हो, but I would prefer if you write profit to be reversed. Profit to be reversed कर लो। कितना आएगा प्रॉफिट टू बी रिवर्स्ड, कितना दिए थे प्रॉफिट, 1,80,000। कैसे बांट दिए थे, इक्वली बांट दिए थे। वापस ले लो, छीन लो पार्टनर से, बोलो भैया ये आप लोग को डिजर्व नहीं करते हो, ये मिस्टेक हो गया, 1,80,000 वापस ले लो। इक्वली मतलब 60 60 60, debit their capital 60,000 60,000 60,000। लो भैया कंप्लीट, लो भैया हो गया कंप्लीट। थोड़ा ऊपर नीचे हो गया लाइन, हो गया सर। उसके बाद क्या करेंगे, अब जो बैलेंसिंग फिगर है that is the net mistake in profit. चलिए यहां पर हम लोग क्या लिखेंगे, profit to be given, profit to be given. अब सही रेशियो में देना, what is the correct ratio, correct ratio क्या है, two is to two is to one है ना भाई, करेक्ट रेशियो। ब्रैकेट में लिख लो two is to two is to one. चलो भाई इस बार सही रेशियो देना, ठीक है। सर अमाउंट तो बता दो, सर अमाउंट तो बता दो, ऐसे क्यों कर रहे हो नादान बच्चों के साथ। अमाउंट बताते हैं सर, एक सेकंड रुको, है ना, बता रहे अमाउंट, रो नहीं, ऐसे रोते नहीं बाबू, सब ठीक हो जाएगा एक दिन। चलो यहाँ पे टोटल कितना है, क्रेडिट साइड देखो फर्म का 1,80,000 है, इधर में भी लिख लो 1,80,000। अब बैलेंसिंग फिगर कितना आ रहा है, 1,80,000 माइनस 30,000 माइनस 36,000, 1,14,000, 1,14,000। इसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करेंगे two is to two is to one का रेशियो में। कर लो भाई, 1,14,000 को टू टू वन में डिस्ट्रीब्यूट करिए। इधर आएगा sir twenty two eight hundred, forty five six hundred, forty five six hundred. लो भाई हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, लो हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, लो हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो पी को डेबिट कितना करना है, टोटल देखिए, टोटल करिए सब कॉलम का 6,000, और इधर कितना आ रहा है 15,000 प्लस 45,600, ए बाबा कुछ गड़बड़ हो रहा है। वो सिक्सटी थाउजेंड है ये देखो, माँ कसम जाके सो जाना चाहिए हमको अब घर। सिक्सटी थाउजेंड है, उफ, fifteen thousand plus forty five six hundred कितना हो रहा है ये, six zero six double zero. ये भी हो गया sir sixty thousand. Seven thousand five hundred plus forty five six hundred कितना आ रहा है, फिफ्टी थ्री वन हंड्रेड। जिस दिन सोचते हैं ना भैया रिकॉर्डिंग एकदम तोड़ के करेंगे, उसी दिन समझ लो नींद ऐसा जोर से आता नहीं लगता अलादीन का जिन घुस गया हो मेरे अंदर। Thirty six thousand plus twenty two eight hundred, ये आ गया सर सिक्सटी सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड। अब यहां पर आप नोटिस करिए ये दोनों फर्म का टोटल मैंने क्या बोला था, नील आएगा। फर्म का टोटल हमेशा सेम आना चाहिए, डिफरेंस नील आएगा। अब आप नोटिस करिए पी का कॉलम, पी का कॉलम में डिफरेंस है, हाँ सर डिफरेंस तो है। कितना का डिफरेंस है, सिक्स हंड्रेड रुपीज का डिफरेंस है सर। डेबिट साइड ज्यादा है कि क्रेडिट साइड ज्यादा है? सर क्रेडिट साइड ज्यादा है। फिर आप आ जाइए सर कौन सा कॉलम में, क्यू का कॉलम में आ जाइए, इन दोनों में डिफरेंस निकालिए, sixty thousand minus fifty three one hundred, six thousand nine hundred आ गया, सिक्स नाइन जीरो जीरो। अब ये डेबिट साइड ज्यादा है कि क्रेडिट साइड ज्यादा है? सर डेबिट साइड ज्यादा है। अब आ जाइए वापस आप लास्ट कॉलम में, आर का कॉलम में, दोनों का डिफरेंस चेक करिए, कितना डिफरेंस है, सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड का डिफरेंस है। Which side is greater, debit और credit? Sir credit side is greater. मिल गया हम लोग को अपना journal entry. Sir what is the journal entry? देखो भाई, जो पार्टनर का डेबिट बैलेंस है उसको डेबिट कर दो, जिस पार्टनर का क्रेडिट क्रेडिट आया उनको क्रेडिट कर दो। So what is our final journal entry? नाम क्या था, पी क्यू आर। तो क्यू को क्या करेंगे, क्यू को डेबिट करेंगे, Q's capital account debit six thousand nine hundred to to P's capital, P का कैपिटल कितना डेबिट सॉरी क्रेडिट करना है सिक्स हंड्रेड, और आर का कैपिटल को कितना क्रेडिट करना है, टू आर्स कैपिटल अकाउंट कितना सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड। लो भैया आ गया, टोटल आ गया six thousand nine hundred, six, six hundred और सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड। हो गया एकदम क्लैरिटी है, हो गया एकदम क्लैरिटी है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे सर, इसको बोलेंगे इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्टी का पास्ट एडजस्टमेंट का एंट्री। प्यारा सा क्वेश्चन था, लास्ट इलस्ट्रेशन था ये हम लोग का पास्ट एडजस्टमेंट का। ये सर एंजॉय करे क्या सर? आंसर है बिल्कुल भी नहीं। अभी तो इलस्ट्रेशन खत्म हुआ है बच्चे, पीछे के क्वेश्चंस को सॉल्व कौन करेगा? जाइए और पीछे के क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। अब चलिए सर एक प्रो टिप बता रहे हैं आप लोग को। पास्ट एडजस्टमेंट में अगर आप यहां तक आ गए और लास्ट क्वेश्चन आकर आप अगर ये वीडियो देखें, भले ही एक बच्चा ये वीडियो क्यों ना देखे, एक बात जान लो बेटा, आप जब पास्ट एडजस्टमेंट का कंसेप्ट करते हो ना, इट इज अबाउट इमेजिनेशन। हाँ जी, प्रैक्टिस पे सब सारा टॉपिक प्रैक्टिस, मेरे को बोलने का भी जरूरत नहीं है, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। बट बहुत सारी चीजें होती हैं जो कंसेप्ट पे डिपेंड करता है अकाउंट्स पे। लिटरली नाइंटी फाइव परसेंट से भी ज्यादा चीजें कंसेप्ट पे, रटने वाली चीजें बहुत ही कम है अकाउंट्स में। समझ में आ रहा है? Principles of practices of account, ये जो आप पढ़ते हो ना, जो थ्योरी पोर्शन, ये I F R S कब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, कैसे मेल खाया, ये हुआ, जेनीवा में मीटिंग हुआ, सर ये सारा चीज आप पढ़ेंगे, ये लर्न करना पड़ेगा, समझ में आ रहा है। लेकिन ये matching principle, duality principle, accounts का जो थ्योरी है ना, ये भी लॉजिकल है, बहुत लॉजिकल है। तो अगर आप समझ गए ना सर, तो खाली शब्द याद रखने हैं। वैसे ही सर पास्ट एडजस्टमेंट का कंसेप्ट है, आप लॉजिक आंख बंद करके ना करेक्ट पीएल अप्रोप्रिएशन और रॉन्ग पीएल अप्रोप्रिएशन अगर आप इमेजिन करने लगेंगे ना, ये पास्ट एडजस्टमेंट टेबल आपको मजाक लगेगा। It will be a joke to you. मैं चाहता हूं हर एक क्वेश्चन आपको मजाक लगे, समझ में आ रहा है। ये नहीं कि पढ़ाई को मजाक बना दो, समझ में आ रहा है। Don't make a joke out of your studies, but each and every question should look like a joke. कि अरे ये बोल रहा है। आप लोग का दिक्कत है सर क्वेश्चन समझना, आंसर देना नहीं। ये मैं जानता हूं मैक्सिमम बच्चे अकाउंट्स में खराब मार्क्स लाते हैं, उन्हें क्वेश्चन समझ नहीं आता। तो इसके लिए क्या उपाय है सर? सर इंग्लिश को थोड़ा स्ट्रॉन्ग करें, समझ में आ रहा है, टाइम वेस्ट थोड़ा कम करें, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन थोड़ा प्रैक्टिस करें, मल्टीपल वैरायटी देखें क्वेश्चंस का, पीछे के क्वेश्चंस को सॉल्व करें बिना आंसर देखे, तब जो कॉन्फिडेंस आएगा ना, मैं पीछे के क्वेश्चन भी सॉल्व करूंगा, तब जो कॉन्फिडेंस आएगा ना आप लोग में, वो कॉन्फिडेंस देखने लायक होगा। समझ में आ रहा है? पास्ट एडजस्टमेंट आता है, हाँ आता है, कोई भी सम दे दो मैं सॉल्व करूंगा। वो कॉन्फिडेंस के साथ हम लोग पास्ट एडजस्टमेंट का ये पर्टिकुलर इलस्ट्रेशन का सीरीज को कंक्लूड करते हैं और हम लोग स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट पर्टिकुलर क्वेश्चन में इलस्ट्रेशन नंबर 51 को सॉल्व करना, जो मेरे को नहीं लगता कि पास्ट एडजस्टमेंट का क्वेश्चन है। ठीक है sir, all the very best. कोई भी डाउट कंफ्यूजन हो प्लीज पूछो। पास्ट एडजस्टमेंट का लॉजिक क्लियर नहीं है, जाओ जाके एक वीडियो देखो, उसमें डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। All the very best, thank you so much for watching this video. I hope this was of some help to you. पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब, ऑब्वियस सा बात है। टाटा बाय बाय।